Hello friends, welcome back to our channel. तो आज हम बात करेंगे ये CEDO की मोबाइल कवर की, जो मैंने OnePlus 3T के लिए मंगाया है। ये ये फ़ोन काफ़ी पुराना हो गया, चार साल पहले मैं ये ख़रीदा था और इस मैं अभी स्पीजन का कवर यूज़ कर रहा हूँ, जो बहुत अच्छा कवर था, पर काफ़ी दिन हो गए यहाँ पर से ये टूट गया है। आप देख सकते हैं ये स्पीजन की कवर है जो मैं यूज़ कर रहा था। तो अब मुझे एक मज़बूत कवर की ज़रूरत थी। ये मेरा फ़ोन है OnePlus 3T। तो अनबॉक्सिंग करता हूँ इसकी मैं। ये बाहर तो कुछ और दिया है, मैंने मंगाया था आर्मर कवर, ये इन्होंने भेजा कौन सा है, क्या ठीक है, जो मैंने मंगाया था वही इन्होंने भेजा है। ये इसमें दो लेयर रहता है, पर ये ऊपर में इनका कुछ और ही बना हुआ था, या शायद वही नहीं, ये आईफोन का बनाया हुआ है। तो ये आपको ये जेनरिक कवर है, आपको काफ़ी सारे सेलर्स से सेम मिल जाएंगे आपको। ये मैं टू नाइन नाइन का ख़रीदा हूँ और ये CEDO बेच रहे हैं और भी दूसरे दूसरे ब्रांड में ही मिल जाएंगे। जहाँ आपको सबसे सस्ता मिलता है वहाँ ख़रीद लें, आ, कोई स्पेसिफिक ब्रांड की नहीं है ये। तो इसे अलग रखते हैं हम। तो इसमें आप देख सकते हैं दो पार्ट है, ये सॉफ्ट रबर पार्ट, इसके मुकाबले ये स्पीजन के मुकाबले तो थोड़ा पतला ही है, और, और पीछे में ये हार्ड कवर है जिसमें आपका ये कैमरा का भी जगह है। पर इसे ना ही इस्तेमाल करें तो अच्छा है, क्योंकि ये बार बार अगर आप खोलते हैं तो ये निकल जाता है और फिर ये ढीला होके ख़राब ही हो जाता है। इसलिए बेटर है इसको यूज़ ना ही करें, कम से कम यूज़ करें। तो फ़ोन लगाता हूँ इसके अंदर में। हम्म, तो आप देख सकते हैं कैमरा, कैमरा बिल्कुल सही से फिट हो गया है, पावर बटन काम कर रहा है और वॉल्यूम रॉकर इसका हम्म, इधर है, तो ये भी बिल्कुल सही काम कर रहा है। कटआउट भी बिल्कुल सही दी, दी गई है। यहाँ पर three point five M M jack के लिए यू एस बी टाइप सी और स्पीकर्स। तो ओवरऑल ये चीप में एक अच्छा कवर है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ा सा ये उभरा हुआ भी है, तो फेस को भी वो बचाता है। अगर आपका फेस डाउन फ़ोन गिर जाता है थोड़ा प्रोटेक्शन करेगा। यहाँ आप देख सकते हैं थोड़ा सा आपका यहाँ पर उभरा हुआ है। तो ओवरऑल एक अच्छी कवर है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा कि अगर आपके पास भी ये OnePlus 3 या OnePlus 3T phone है तो आप ये कवर ले सकते हैं। तो आज की वीडियो होती है यहीं पर ख़त्म।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो हमें, हमारी वीडियो को लाइक करें, हम इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलेंगे एक नेक्स्ट नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।